जहिन जे भारत मैं देवेंदर सिंग राठोड और आप देख रहे हमारा यूडूब चैनल आईडिये क्लाजेज जेपूर आप सभी का दिल की गहराई से हार्दी कविडंदन है और सबसे पहले आप मेरे पीछे देख सकते हैं यह है एक्स एक्स और वाई ग्रूप एरफोर् जो फीजिकल टेश था और फेस्टू के अंदर फीजिकल और साथ ही जीडी आप सभी को पता होगा एसार्टी हटा दी गई है सभी के पास मेल्स आगे होंगे अगर आपने नहीं देखा तो अभी देख लीजिए आपका एसार्टी हटा दिया गया है जो की एरफोर्स धमाक जीजिज भी आचुकी है तो अभी जो यह एक्जाम है फेस्टू के लिए अभी अगस्त के अंदर एक्जाम होगा और अभी भी आपके पास 15 से 20-25 दिन अभी भी बाकि है और हमारे यहां पर फेस्टू की एक स्चांदार तैयारी कराई जाती है तो अभी मैं मिलाता हूँ मनिश कुमार एक बार जोड़ अब दरतालिया मनिश के लिए मनिश आपने फेज टू अभी क्लियर किया है तो सबसे पहले टो आपको बधाई और साती सुब कामना एकक्स्टू के लिए तो क्या एक्सपीरियेंस रहा कितना वक्त रहा आपको यहां पर आई वे और क्या चल तो काफी वजन भी बढ़ी गया श्रीर का इस रहनीं में काफी समस्य आई पैर में दर्दवा तो अभी जरी जरी टाइम अच्छा करो रहा है अभी क्या टाइम आ रहा है अभी साथ मिनिट आ रहा है बहुत बढ़िया तो 15 दिन के अंदर आपने काफी इंप्रोमेंट किया है और दूसरा नेगेटीव है क्योंकि SRT करी में करें दस से पंदरा बचे आउट हो जाते हैं तो एवन वो आगे तक जाएंगे तो एवन कॉम्पिटिशन थोड़ा कहीं ना कहीं बढ़ा है बटे काफी बच्चे जो इनको की SRT की वज़े से आउट और काफी बच्चों को ड आपने फेज वन क्लियर किया इसके लिए और ठेड सारी सुब काने फेज टू के लिए फेज टू के लिए आपको कितना वफ्त हो गया यहां पर मेरेको लगबग 10-15 दिन होगे और जब मैं आया था स्टाइडिं के अंदर तो मेरे साढ़े आठ मिंट भी आती थी थी शोड अधर रखी है मैंने सर रेगुलर एक्साइब वगेरा करता रहा है रेगुलर वाम अप वगेरा रेगुलर भागना लॉंग रर्निंग वगेरा टी शुब यह साम दोनों टैम आता था हमारे कोच सर राम को लेकर आते थे 10-15 बच्चे आते थे साम को तो कंसिस्टेंसी रख तो पॉजिटिव भी है क्योंकि हर बैस से लगबग 50-70 परसेंट बच्चे बार आ जाते उसमें से तो ऐसा ठीक कही ना कि पॉजिटिव एक्ट है सर और नेगेटिव यह है कि सर आगे तक बच्चे जाएंगे और जिसको लगता था सर नॉर्मल है कोई होगा नी तो वो सर अब जो निव एकनसी भी आ रही है एरफोर्स आपको तौफे पर दिये जा रहा है तो अब जो निव एकनसी आई है उसके बारे में क्या चाहूँगे निव वैकनसी निकाली है साथ 300 प्लस पोस्टे निकाली है उसके उपर और 27 जुलाई से 17 अगस्त तक फोरम बढ़े जा जा थे हां यह है तो वत दो कितना ओफैसर का अंधर उसके बढ़े में नर्मल होता है सर और अगर पांच है और इसी के सार दीपा चोधरी जोड़ दर तालिया एक बड़ दीपा चोधरी चलिए दीपा आपने फेज वन क्लियर किया है इसके लिए एक अंगरिशन्स और धेट सारी सुब कामने आपको फेज टू के लिए फेज टू जो आपका है उसके अंदर S.R.T. को हटा दिया गया जादे लो लेवल होता है तो जिनका S.R.T. आउट हुआ मतलब S.R.T. केंसी लो गया तो अब जो बोल सकते ना उनके लिए यह ज़्यादा स्पोर्ट है कि वो अब S.R.T. के डर से करेंगे नहीं और वो इनलग जीडी में अच्छा करेंगे परफोर्मेंगे बिल्कुल तो अब कहीना कहीं जैसे पहले बोला है कि जीडी के अंदर कंपेटिशन बढ़ गया है अब दूसरी न्यूवेकेंसी अभी आ रही है उसकी बारे में क्या खाणा चाहोगे पेपर इजी होता है वस्तैयारी करो मतलब मैं दो मैंने लाश्ट अगर को इस स्टार्ट से करना चाहे ना तो भी दो मैंने में हो जाती है एक उसका इत्ता तक में जो गल्स है हमारी जो जैसे पहले उनको वह फॉम नहीं बढ़ते थे क्योंकि उनको लगू नहीं किया गया था अभी लागू किया गया है तो उनके लिए आप क्या कहना चाहोगे कि उनको किन को फॉम बढ़ना थी मतलब जो या तो ट्वेल्ट में है अभी और जो ट्वेल्ट पास आउट हैं फश्टेयर में जिनकी एज है वो भर सकते हैं आराम से और इतना टफ नहीं आता फेपर और लड़कियों की कटोप बहुत कम जाती है यानि कौन कौन सी स्ट्रीम वाली ओंको बढ़ना चाहिए लुकाशंकि जो आर्मी में जीडि है जो सेना पुलिस है उसके अंदर भी 85 परसंटेज वाले ही करते हैं मतलब उन सबको तो बरी देना चाहिए जो 85 आरमी के लिए सोच रहे हैं आर्मी से तो बैट रहीए तो आपको जरूर भड़ना चाहिए जो भी आर्मी के लिए तयारियां कर रही है जो सेना पुलीस की तयारियां कर रही है उन सब को यह फॉर्म भड़ना चाहिए अभी फॉर्म चालू होने वाले हैं 27 जुलाई से चालू होने वाले हैं तो 27 जुलाई से जो भी बच्चे देख रहे हैं गल्स एंड बॉइस सभी इसका फॉर्म भरिए और तयारी कीजिए हमारे यहां बैच अल्रेड़ी स्टार्ट है तो आप यहां जाकर कि तयारी आकर तयारी कर सकते हैं साथ ही हमारे यहां फ